कैसे हो भी सभी प्यारे प्यारे छात्रों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल teachers adda में। और बीपीएससी की थोड़ी सी लापरवाही की वजह से जो है emrs के साथ उसकी डेट्स क्लैश हो गई हैं। कैसे वो मैं थोड़ा सा आप लोगों को बता देता हूँ। ये emrs पहले ही अपनी डेट्स जारी कर चुका था। 16 तारीख में इनका पेपर है, 16 दिसंबर में पीजीटी का एग्जाम है। दूसरी तरफ अगर मैं बिहार वाली डेट्स आप लोगों को दिखाता हूँ तो जो बिहार वाला एग्जाम है वो भी 16 ही तारीख में पीजीटी का एग्जाम है सभी सब्जेक्ट्स का। तो बाई चांस पीजीटी के ही एग्जाम दोनों एक दिन आ गए, जिससे कि स्थिति उत्पन्न हो गई है। चाहे तो अब आप इस पर ट्वीट वगैरह भी कीजिएगा, बीपीएससी चाहे तो प्राइमरी को यहाँ पे कर सकता है, पीजीटी को यहाँ पे कर सकता है, या फिर थोड़ा सा इसे किसी तरीके से बदलाव लाया जाए, क्योंकि बच्चों के पास एक चॉइस बन जाएगी। और क्योंकि जो पीजीटी वाले बच्चे हैं वो अमूमन प्राइमरी का एग्जाम दे नहीं पाते और देना भी नहीं चाह रहे होंगे, क्योंकि आप पीजीटी लेवल की तैयारी कर रहे हो। लेकिन इतना किया जाए एटलीस्ट, क्योंकि दो बड़े मौके हैं, दो बड़ी भर्तियां हैं। emrs भी पीजीटी में बहुत सारी वैकेंसीज लेकर आया है, बीपीएससी भी लगभग जो है तीस चालीस हज़ार पदों पर भर्तियां कर रहा है पीजीटी में। मेरी पर्सनल सलाह अगर आप मानेंगे कि आप अगर ये डेट्स अलग नहीं होती है या एक ही डेट रह जाती है, तो मेरी सलाह ये होगी आप लोगों को कि आप जो है बिहार वाली भर्ती में जो है फॉर्म फिल कीजिएगा। उसके पीछे कारण है कि पीजीटी के एप्लीकेंट्स बिहार में बहुत कम है, सीट्स बहुत ज़्यादा हैं। पिछली बार ये स्थिति बन गई थी कि जिसने फॉर्म फिल किया और डॉक्यूमेंट्स थे नौकरी मिली है। इस बार हल्का सा प्रयास और फॉर्म फिल किया है तो आपको नौकरी मिल जाएगी, क्योंकि वहां पर एक स्टेट टेट मांगते हैं बिहार में, उसके बाद नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कम बच जाते हैं अप्लाई करने वाले। अगर आप वो स्टूडेंट है जिसने बिहार भी भरा हुआ है पीजीटी, तो उसे प्राथमिकता पे रखिएगा, क्योंकि उससे क्लियर करना आसान है। emrs वाला थोड़ा सा मुश्किल होगा, क्योंकि इसमें कोई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उतना मुश्किल नहीं था, कोई प्री एग्जाम आपसे पहले से कोई एग्जाम नहीं मांगा जा रहा था, इसलिए पूरे देश से आवेदन है। नंबर ऑफ वैकेंसीज भी उतनी नहीं है जितनी कि बिहार में है। हालांकि फिर भी एट लास्ट तो मैं यही चाहूँगा कि बीपीएससी इस पर जो है थोड़ा सा सावधानी पूर्वक काम करे, क्योंकि emrs जो है लगभग एक महीने पहले सभी स्टेट जो रिक्रूटिंग बॉडीज़ हैं उनको पहले ही इन ये इतला कर चुका था कि भाई हम इस इस तारीख में एग्जाम लेंगे, तो आप लोग इस डेट में एग्जाम ना रखिएगा। और उसमें भी दो एग्जाम, वो भी बिल्कुल एक जैसे, जैसे मान लिया बिहार में कोई पुलिस का एग्जाम हो रहा है और ये टीचिंग वैकेंसीज हैं तो फिर भी चलता है, लेकिन दो एग्जाम दोनों में पीजीटी एक दिन होना वाकई ये काफ़ी बड़ी लापरवाही है और हो जाता है। तो अगर आप लोग ट्वीट वगैरह कीजिए, क्या पता शायद कुछ मदद हो जाए। बाकी मेरा काम था अभी बताना। बाकी प्रैक्टिस करने के लिए नीचे ऐप का लिंक डाल दिया, इस पर CLICK कीजिए और डाउनलोड करके खूब सारी प्रैक्टिस कर दीजिए।